मेरे फैंस और फॉलोर्स मुझसे हमेशा ये सवाल पूछते रहते हैं मैं अपने उद्देश्यों को मैनिफेस्ट करना कैसे शुरू करूँ और मैं अपनी जर्नी की शुरुवात कहां से करूँ ये वीडियो आपको अपने उद्देश्य को मैनिफेस्ट करने के 6 इंस्टेंट तरीके बताएगा पहला सपस्ट हो जाएं कि आप क्या बनना चाहते हैं अगर आप अपनी इक्षाओं को लेकर सपस्ट रहेंगे तभी ब्रम्हान आपकी सुनेगा ब्रम्हान को ये सपस्ट रूप से पता होना चाहिए कि आप क्या और क्यों किसी चीज को आकरशित करना चाहते हैं पॉइंट ये है कि आप जिन चीजों को महसूस अनुभव और मैनिफेस्ट करना चाहते हैं उनकी एक लिस्ट तैयार कर लें आप इस प्रक्रिया में जितना जादा सपस्ट होंगे उतना जादा आपके लिए अच्छा होगा दूसरा अपने डिजायर्ड आउटकम को विज्वालाइज करें आपके दिमाग में असीमित छमता है उदाहरन के लिए अगर आप अपना ड्रीम होम मैनिफेस्ट करना चाहते हैं तो विज्वालाइज करें कि आपको अपने किचन में जाकर कैसा महसूस होगा अपने भविश्य के वातावरन के टेक्स्चर, फ्रेग्रेंस, वाइब और मूड की कलपना करें आप जैसे ही ऐसा करते हैं, ब्रम्हान इसे वास्तविक्ता में बदलने में लग जाता है अगर आप इसे नहीं देख सकते, तो ब्रम्हान को नहीं पता चलेगा कि इसकी डिलिवरी कहां करनी है हालांकि अगर आप देख सकते हैं, तो आपकी संभावनाएं असीमित है अच्छे, बुरे, सभी दिनों का अनुभव करना पड़ता है, ये हमारे भरोसे और शेहनसीलता की परिक्षा लेता है, आपको बस अपने अंदर की नकारात्मक उर्जा को बाहर जाने की अनुमती देनी हैं, और साथ ही अपनी जिंदगी में कुछ अदबुद मैनिफेस्ट क करने के लिए खुद को कमपैशन से भरे रखना है, चौथा, जितना संभव हो सके उतने रीच्वल्स और मेथड्स ट्राइ करें, मैं पिछले 6 सालों से ट्रांस्फोर्मेशन कोच और मैनिफेस्टिंग गाइड हूँ, मुझे ये देखकर बहुत अच्छा लगता है कि अलग अलग तरह के मैनिफेस्टिंग अप्रोचेस के बारे में बताया है, अगर आप मुझे जानते हैं, तो आपको पता होगा कि मैं बस उन ही चीजों को शेर करता हूँ, जो मुझे सच में पसंद आती हैं, पांचवा, मेडिटेट करे, अफर्मेशन को इस्तमाल करे, फ् अगर पर ध्यान देने लगते हैं, तब आप अपनी उर्जा और भावनाओं को मैनेज करने की शक्ति को भूल जाते हैं, इसे करने का एक सबसे अच्छा तरीका मेडिटेशन है, आपका दिमाग आपसे कहेगा कि आप गलत कर रहे हैं, पर आपकी आत्मा और आपके दिल को स पता होगा, जब आप मैनिफेस्टेशन के दौरान कम से कम पाँच मिनट के लिए भी रिलाक्स और मेडिटेट करते हैं, तब आपकी जंदगी बदलनी शुरू हो जाती है, छठा जर्नी को इंजोय करें, भविश्य को मैनिफेस्ट करने के चक्कर में हम वर्तमान छन के जा सब कुछ सही समय पर देगा और आपका काम बस जर्नी को इंजोय करना है, बहुत सारे इंसाइट्स और अच्छी चीजें तब खुल कर आएंगी जब आप अपने उद्देश्यों के मैनिफेस्ट होने के लिए जगह बनाएंगे, आशा करता हूँ कि आपको इन स्टेप्स के बारे में जानकर मजा आया होगा, मैं चाहता हूँ कि आप मेरे साथ मैं में शुरू होने वाजे 30 दिनों के मास्टर दल लॉफ अट्रैक्शन वर्क्शॉप का हिस्सा बने